मुक्ति के आठ अच्छू कूपाए हमारे देश के व्यापारी है ड्यू टू लाक अफ कैलकूलेशन एंड लाक अफ फिनैंशल प्लानिंग करजे में चले जाते हैं अकाउंट्स और फिनैंश एक चीज नहीं है अकाउंट्स तो आपका पर्ची बनाना बिल बनाना लेकिन फिनैंशल प्लानिंग हर आदमी को इंडिविज्वल बिजनस को बहुत जरूरी है आठ लाक करोड रुपे का करजा आज बैंकों को वापस नहीं मिल पाया अपने आप ही हाइपर टेंशन, इंग्जाइटी, बीपी, स्ट्रेस, डिप्रेशन तरहे तरहें की बिमारिया एड उने लग जाती है करजे में दबेवे आदमी की बैरियर फ्री थिंकिंग खतम हो जाती है देश के 30% से ज़्यादा लोगों की 30% एक्स्ट्रा बिमारिया इसी करजे के कारण आ रही है तो बिकम हैपी, यू डोंट नीड पीश अप फिनांस, यू नीड फिनांशल पीश, एकमान, यू नीड फिनांशल पैसा, आपको खुश नहीं करेगा फिनांशल पीश आपको शांती देगा आठ करांती कारी उपाए हैं, पूरा वीडियो देखेगा आज आपके क्रेडिट कार्ड को या तो जला दो, या जमा दो, या तोड़ दो, खतम कर दो आज कुछ शांदार उपाए दूँगा पहला पॉइंट है, लिस्ट यूर डेट बाई इंटरस्ट रेट आप एसेंडिंग या डिसेंडिंग ओर्डर में, जितनी भी तरह कि आपके करदे हैं चाहे वो परसनल लोन का है, होम लोन का है, इंसेक्योर लोन का है, कार लोन का है, एजुकेशन लोन सब को इंटरस्ट रेट के हिसाब से सीक्वेंस में लिख लें, जिसका इंटरस्ट सबसे जादा है, उसको सबसे पहले खतम करें सब में बराबर बराबर EMI नहीं देने का ज्यान दीजिए, आप लोग यही गलती करते हैं सबकी EMI चल रही है, सबकी EMI जा रही है, ना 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 बाकियों को मिनिमम पेइमेंट पे रखिए, जिनका इंटरस्ट रेट जादा है ना, उन पे हमला बोल दीजिए, अटैक करिए, उसको जड़ से उखाड़के तुरंद खतम कर दीजिए, जरा देखते हैं किसका इंटरस का रेट आफ इंटरस्ट है, और क्रेडिट कार्ड तो बनाई आपको बरबाद करने के लिए है, एवरेज 32% या उससे जाद इंटरस्ट रिताता है क्रेड़ का, सिंपल मुद्दा है, सबसे महंगे वाले को सबसे पहले खतम करो, बाकियों का मिनिमम पेइमेंट के साथ उन तो सबसे महंगा है, उस पे बढ़ा बढ़ा के EMI पे करना शुरू कर दी है शुरुआत से ही, और जो गेन होगा सेम परपोर्शन में नहीं, एक्स्पोनेंशल गेन होता है, जरा एक टेबल को समझते हैं, हम लेंगे तीन सिनारियों का टेबल, सिनारियों 1, 2 और 3, इन तीन पैसा एक तालिस महीना मल्टिप्लाइड बाइ पांच हजार रुपया, दो लाख पांच हजार रुपया लग जाएगा, पर सिनारियो 2 में अगर आप इस पेमेंट को डबल कर देते हैं, यानि कि पांच की जगए दस हजार रुपय महीना पे करना शुरू कर देते हैं, पांच के जगए दस तो हमने ले लिया, लेकिन अगर आपने सीधा बीस हजार रुपया महीना पे करना शुरू कर दिया, यानि कि पेमेंट आपने चार गुना किया, लेकिन रिडक्शन इन टाइम टेकन आपको साथ गुना मिल जाएगा, यानि कि अब आपका पूरा पेमे करिए, एक्स्पोनेंशल फाइदा उठाइए, तीजरा पॉइंट है, सेल अननिसिसरी आइटम्स पर टीस तो तो फूर एमाइज, वारन बफे कहते हैं, इफ यू बाइ तिंग्स तट यू डूंट नीड, यू विल हैब तो सेल तिंग्स तट यू नीड, पर अमूमन फिर है, और आपके लिए एक depreciating asset बना हुआ है, थोड़ा अपने घर में जहांके देखिए, मैं कुछ examples देता हूँ आपको, काफी सारा unnecessary furniture, या old mobile phones हो सकते हैं, electronic appliances जैसे TV, microwave, heater, कई bags भी हो सकते हैं, खूबशूरत, लेकिन अब आब इस्तिमाल नहीं करते, थोड़े पुराने हो ग करता है, OLX पे बेच दे, quicker पे बेच दे, दुनिया भर की एड आ रही हैं, कम से कम 4-5 EMI आप ऐसे ही निकाल लेंगे, उन चीदों को बेच के, जो कच्छरे की तरह depreciating asset बनके आपके घर में पड़ी हुई है, मेरा चौथा point है, temporary downsizing, बुद्धिमान आदमी, appreciating asset खरीता है, औ और कम बुद्धि का व्यक्ति, या तो depreciating asset खरीदेगा, या liability खरीदेगा, या unnecessary objects खरीदेगा, downsize yourself temporarily, at least कुछ ऐसे चीदों को फटा-फट evaluate करिये, कुछ 3-4 चीदे क्विकली बताता हूँ, पहला अपने gratification expenses को evaluate करिये, dine out expenses को evaluate करिये, entertainment expenses को evaluate करिये, unnecessary monthly subscription services, depreciating asset या non-value adding objects, यह कई सारी चीदे हैं, जिनको अगर थोड़े दिन के लिए आप control करें, कुछ extra 30% की saving की जा सकती है, आपकी monthly planning में, जो naturally आपकी EMIs को contribute करती है, पांचवा point है, pay loans with the second income, कई बार husband wife घर में दोनों काम कर रहे होते हैं, तो एक की salary से घर चलना चाहिए, और saving होना चाहिए, दूसरे की salary केवल loans pay off करने में पूरी तरह हैं dedicate हो जानी चाहिए, जब आपको पता है कि वो salary available ही नहीं है, आप loans को जादा अच्छा manage कर पाएंगे, और दूसरा उपाए हो सकता है केवल एक earning member हो घर में wife ना काम करती हो, उस case के अंदर अपने लिए additional income की planning आप कर सकते हैं, क लेवल marketing executive leader बन सकते हैं, data entry, telecalling या industry specific consulting, कहीं लोग as a hobby catering भी करते हैं, जैसे homemade cookies या cake, you can also become a tour guide for weekends, Ola या Uber, driving भी आप part time कर सकते हैं, office कतम होने के बाद, drive करते हैं, Ola, Uber, ये भी extra 15-20,000 पर महीने का आपको काम दे सकता है, या कुछ लोग social media पे paid tweeting etc कर सकते हैं, छोटी छोटी चोटी चीज़े हैं, जो की जा सकते हैं, आप अपने passion को ढूंड़िए, जो profession के साथ-साथ build करके, extra income, जो की you can straight away throw it to your EMIs, मेरा छटा point है, have an emergency savings fund, देखिए, loan लेना ही ना पड़े, इसके लिए, कुछ ना कुछ emergency savings corpus आप डाल सकते हैं, जिसको निकालना बड़ा असान है, कभी भी निकाला जा सकता है, 24-48 गंटे के notice पे तुरंट निकाला जा सकता है, equity में भी आप invest कर सकते हैं, किसी भी समय पैसा बाहर निकल जाता है, 6-8 या 9% का भी debt के अंदर बहुत सारे ऐसे funds हैं, जिसमें return मिल जाता हैं, ये लोग जानते हैं, लेकिन करते हैं, habit of budgeting is an extra blessing, have a data driven approach to your spending, keep your intelligence above emotion, keep your intelligence above emotion, अगर आप budget बना लेते हैं, आपकी emotional spending को ये तुरंट control कर लेगा, budget का मतलब है, आपकी plan करने की शमता बड़ा सरल उपाए, पिछले 3-4 महीने के spend को देखें, plan करें और एक excel sheet बना लें, जिसमें allocate कर दें, मैं इस चीज़ के लिए, और इस चीज़ के लिए, और इस चीज़ के लिए, और इस चीज़ के लिए कितना खर्चा करने वाला हूं, those who don't manage their money will always work for those who do, simple, जो अपने पैसे का ख्याल रखना नहीं जानते, वो हमेशा उनके लिए नौकरी करते हैं, जो पैसे का ख्याल रखना जानता है, budget आपको मदद करेगा data driven spending के लिए, emotional spending को तूरंद control कर देता है, simple सा एक framework दे रहता हूं, यहां category लिख ले, इधर budgeted amount लिख ले, इधर spend amount लिख ले या remaining amount लिख ले, चाटेगरी में आप लिख सकते हैं, electric bills, groceries, investment, rent, water bill, mortgage, food, credit card, loan, utility, cable, entertainment, etc., उसके सामने लिख ले, कितना budgeted amount है, इसके लिए मैं इतना खर्च करूंग, इसके लिए इतना, और उसके बास सामने लिख ले, spend किया कितना, उतना किया throw any excess cash on your debt, कुछ भी पैसा extra मिलता है ना आपको, example के लिए कभी आपको tax refund मिलता है, कभी कोई गाड़ी बेच के पैसा मिल जाता है, कुछ property inheritance परिवार से मिलती है, कोई bet जी जाते है, bonus है, incentive है, variable है, अच्छानक आने वाला कोई भी windfall gain, उसको अपने घूमने फिरने में ना ल के मारो और तुर्ण उधार खतम करते जाओ, करदा लेने में जल्दी मत करिये, अपने सिबिल स्कोर को अच्छा रखिये, बहुत जरूरत के समय में खर्चा करिये, चानक के पंडित कहते हैं, रिड, शक्त्रू और रोक जहां मिले, तुर्ण समाप्त कर दो, इन तीनों को स कानी अंजाने में पहचानते हैं, लेकिन अपलाई नहीं करते हैं, इसको मैं एक फ्रेमवर्क में आपको आज वीडियो के माद्यम से दिया है, बहुत सारे व्यापारी कर्दे के करन परिशान है, उनको वीडियो भेजिए, उनको कही आइडियास आ जाएंगे, कर्दा जब सर पे चड़ा होता है ना, तो दिमाग कम काम करता है, मेरे नए सब्सक्राइबर्स और वीवर्स को मैं बता दू, अपने लीडर्शिप फ़नल में, डेट रिस्ट्रॉक्चरिंग, डेट मैंग,